नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Tally Tutorial channel पे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ टैली की एक ऐसी ट्रिक जिसकी मदद से आप अपने अकाउंटिंग के काम को काफ़ी फास्ट तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं टैली में जब आप सेल्स के लेजर क्रिएट करते हैं वहाँ पे आप प्री डिफाइन तरीके से कुछ टैक्सेस के लेजर को और राउंड ऑफ के लेजर को ऐड करके रख सकते हैं, जिसकी मदद से जब भी आप कोई सेल्स की एंट्री पास करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ आपकी पार्टी का नाम और जो भी स्टॉक आइटम आप ऐड करना चाहते हैं वही ऐड करने, बाकी टैक्स के लेजर जो है वो पहले से प्री डिफाइन रहेंगे और साथ में उनके ऊपर जो टैक्स है वो भी ऑटो तरीके से कैलकुलेट होगा। सो ये सब कुछ कैसे किया जाता है ये आज हम सीखने वाले हैं। तो चलिए बिना समय गवाए बढ़ते हमारी टैली की स्क्रीन की तरफ और इस pre define auto tax calculation concept को इन डिटेल तरीके से समझते हैं। दोस्तों आज हम सीख
सीखने वाले हैं आप auto G S T and round off का कैलकुलेशन जो है वो सेल्स वाउचर में कैसे लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। अब जो है वो ऑटोमेटिक जीएसटी के लेजर और राउंड ऑफ का लेजर, अगर कोई हमें राउंड ऑफ करना है एक रुपये तक का अमाउंट, वो ऑटोमेटिकली आपके सेल्स वाउचर में आ जाएगा। तो ये सब कुछ कैसे होने वाला है और कैसे आप इस हेडेक से बचने वाले हैं, ये अभी हम स्टेप बाय स्टेप सीखने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है टैली पे। तो मैं आपके सामने टैली का स्क्रीन जो है वो ओपन कर देता हूँ। ध्यान ध्यान दीजिए, आपके सामने ये रहा आपका टैली का स्क्रीन। ध्यान दीजिए, ये टैली जो है हमारा एजुकेशन मोड पे है, मतलब आप इजीली इस पूरे के पूरे कंसेप्ट पे प्रैक्टिस जो है वो कर सकते हैं। तो मैं पहले तो यहाँ पे कंपनी क्रिएशन का काम करूँगा, तो मैं कंपनी क्रिएट वाले ऑप्शन पे आ जाता हूँ। क्रिएट कंपनी पे आते हैं, एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद हमारे सामने कंपनी क्रिएशन का एक फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पे हम डमी डेटा क्रिएट कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्किल कोर्स, है ना। हम यहाँ पे लिखते हैं स्किल कोर्स और यहाँ पे मैं ऑटो, that's it, और एंटर करते हैं। एंटर करते हैं, बाकी किसी चीज़ को मैं यहाँ पे फिल नहीं करने वाला। सिंपली मैं यहाँ पे महाराष्ट्र ले लेता हूँ, एंटर एंटर करते हैं। बाकी कोई भी चीज़ मैंने यहाँ पे फुलफिल नहीं की, एंटर कर दिया, ठीक है। अब एंटर करने के बाद मेरे सामने मेरा एक और काम हो जाएगा, मेरा कंपनी क्रिएशन का काम यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। इस कंपनी क्रिएशन में मुझे एक और सेटिंग कंप्लीट करनी है जो है मेरा जीएसटी अनेबल। तो यहाँ पे मुझे जीएसटी अनेबल वाले ऑप्शन पे आना है, एंटर करना है। जैसे आप एंटर करेंगे आपको यहाँ पे आपकी कंपनी का जीएसटी का डिटेल लिखना होगा। यहाँ पे मैं जीएसटी नंबर ऐड कर देता हूँ, एंटर करता हूँ। ये डमी जीएसटी नंबर है, आप भी यूज़ कर सकते हैं। एंटर एंटर करके स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेता हूँ। अब मेरा कंपनी क्रिएशन का भी टास्क कंप्लीट हो जाता है और मेरा जो जीएसटी एक्टिवेशन है वो भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है।
अब मैं आपको सबसे पहले मेरा सेल्स का वाउचर दिखा देता हूँ, जिसके लिए मैं गेटवे ऑफ टैली पे वाउचर्स वाले ऑप्शन पे आऊँगा। यहाँ पे एंटर करेंगे हम। आप देखिए मेरा जो सेल्स का वाउचर है वो आपके सामने खुल चुका है। यहाँ पे कोई भी पार्टी फ़िलहाल मेरे पास अवेलेबल नहीं है और ना ही कोई लेजर्स अवेलेबल है। तो अब हमें क्या करना है, हमें कुछ लेजर्स क्रिएट करने हैं। साथ ही मैं यहाँ पे हमें एक कॉन्फ़िगरेशन करना है कि जब भी मैं अपने सेल्स वाउचर को ओपन करूँ, यहाँ पे C G S T, H G S T and I G S T के लेजर, साथ में राउंड अप का लेजर जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट शो करे। तो ये कैसे होगा, तो चलिए सबसे पहले लेजर क्रिएट कर लेते हैं। मैं गिन चुन के चार लेजर क्रिएट करने वाला हूँ। पार्टी का लेजर और नहीं क्रिएट करने वाला मैं मैं सिंपली सेल्स का ledger, C G S T, H G S T, I G S T का लेजर यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ। तो लेजर कैसे क्रिएट करते हैं, लेजर क्रिएट करने के लिए आपको आ जाना है गेटवे ऑफ टैली में, एंटर करना है। यहाँ पे आपके सामने लिस्ट ऑफ मास्टर का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे आइए, लेजर में आ जाइए और एंटर करिए। अब आप पहला लेजर अपना क्रिएट करिए जो है मेरा सेल्स का। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेल्स अकाउंट, है ना। थोड़ा जूम करते ताकि अगर आप मोबाइल से देख रहे हैं तो आपको थोड़ी आसानी हो समझने में। सो, यहाँ पे हम लिखते हैं सेल्स अकाउंट, एंटर करेंगे। इसका जो अंडर ग्रुप रहेगा वो रहेगा सेल्स अकाउंट का, that's it, enter करेंगे। बाकी कोई भी सेटिंग्स को हम यहाँ पे चेंज नहीं करेंगे। Enter enter and accept. मेरा सेल्स का लेजर बन गया। अब दूसरा लेजर मुझे यहाँ पे क्रिएट करना है, वो है मेरा सी जी एस टी का। तो यहाँ पे मैं सी जी एस टी इस प्रकार लिख देता हूँ, एंटर एंटर करेंगे। इसका अंडर ग्रुप जो रहेगा दोस्तों वो रहेगा ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, और ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस के अंदर आपको type of duties and taxes में जी एस टी सिलेक्ट करना है और टाइप ऑफ टैक्सेस में आपको यहाँ पे सी जी एस टी सिलेक्ट करना है। That's it, और कोई सेटिंग आपको यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है। एंटर करेंगे। नेक्स्ट जो लेजर है मेरा वो है एस जी एस टी का। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एस जी एस टी, है ना। यहाँ पे हम लिखते हैं एस जी एस टी और एंटर करते हैं। इसका भी अंडर ग्रुप रहेगा ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, फिर type of duties and taxes में आपको जी एस टी सिलेक्ट करना है और टाइप ऑफ टैक्सेस में आपको H G S T oblique U T G S T को सिलेक्ट करना है। That's it, आप कंट्रोल ए करेंगे। अब मेरे दो टैक्सेस यहाँ पे क्रिएट हो चुके हैं। एक और टैक्स मुझे यहाँ पे क्रिएट करना है जो है मेरा आई जी एस टी का। तो यहाँ पे मैं हम लिख देते हैं I G S T. Comes under taxes में आपको सेलेक्ट करना है duties and taxes, type of duties and taxes में आपको जी एस टी सिलेक्ट करना है और टाइप ऑफ टैक्सेस में आपको आई जी एस टी यहाँ पे सेलेक्ट करना है। That's it, enter enter and control A, मतलब एक्सेप्ट। अब एक आखिरी लेजर हमारा बचता है जो है हमारा राउंड ऑफ का। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ राउंड ऑफ। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आप सही से देख पाए इसको। राउंड है ना, राउंड्स ऑफ ऐसा लिख देते हैं, एंटर करेंगे। राउंड ऑफ हमारे लिए एक तरीके का एक्सपेंस रहता है ताकि हम अपनी सेल्स की वैल्यू को कम कर पाए। तो यहाँ पे मैं इसे एज अ इनडायरेक्ट एक्सपेंस लिखने वाला हूँ। इनडायरेक्ट एक्सपेंस के ग्रुप को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा। बाकी कोई चीज़ हम यहाँ पे नहीं करेंगे, एज it is रखेंगे। एंटर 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 करेंगे और स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेंगे। अब मेरे जितने भी इंपॉर्टेंट लेजर थे वो सारे के सारे क्रिएट हो चुके हैं। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। चेक करने के लिए आपको आ जाना है गेटवे ऑफ टैली में अल्टर वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आप आएंगे, आपको लेजर का ऑप्शन दिखेगा। आप लेजर पे आइए और लेजर पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो है वो C G S T, है ना, C G S T, I G S T, sales and S G S T का ऑप्शन जो है आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब मुझे क्या करना है, जब भी मैं अपने सेल्स वाउचर पे आ जाऊँ तो मेरे सामने जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट में मेरे C G S T, H G S T और राउंड ऑफ का जो लेजर है, आई जी एस टी का जो लेजर है वो बाय डिफ़ॉल्ट में रहना चाहिए, है ना। तो जब भी मैं ट्रांजैक्शन पास करूँ ऑटोमेटिक मेरा टैक्स कैलकुलेशन जो है वो होना चाहिए। तो ये कैसे होगा? सो, इसके लिए हम बाहर आ जाते हैं और आपको आ जाना है गेटवे ऑफ टैली में। गेटवे ऑफ टैली में आप आएंगे, आप आएंगे अल्टर वाले ऑप्शन पे। अल्टर वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको लिस्ट ऑफ मास्टर में वाउचर टाइप वाले ऑप्शन पे आना है, एंटर करना है। इसमें से आपको सेल्स वाउचर को सिलेक्ट करना है। ध्यान दीजिए सेल्स वाउचर टाइप को यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। एंटर एंटर करेंगे, नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा है जो है मेरा अनेबल डिफ़ॉल्ट अकाउंट एलोकेशन का ऑप्शन। इस ऑप्शन को आपको येस करना है। फिर set alter default accounting entries, इस ऑप्शन को आपको येस करना है। और जैसे आप एंटर करेंगे आपके सामने जो है वो डिफ़ॉल्ट अकाउंटिंग एंट्रीज का ऑप्शन यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा। अब हम एंट्री कौन सी पास करने वाले हैं, तो सेल्स की। तो मैंने सेल्स का लेजर यहाँ पे बना लिया था। इस लेजर को आपको एज it is रखना है, ठीक है, कोई चेंज नहीं करना। और नीचे जो आपको एडिशनल लेजर्स ऐड करने हैं, जैसे हमने C G S T, H G S T, I G S T and round off के लेजर बनाए, वन बाय वन उस लेजर्स को यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। तो हमने सी जी एस टी सेलेक्ट कर लिया, हम यहाँ पे H G S T select कर लेते हैं, यहाँ पे हम आई जी एस टी सेलेक्ट कर लेते हैं और आखिरी लेजर जो है मेरा राउंड ऑफ का, इस लेजर को हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं, है ना। और यहाँ पे हम राउंड ऑफ करेंगे, किस कंसेप्ट पे राउंड ऑफ करेंगे ये भी आपको बताना है। तो हम राउंड ऑफ करेंगे as per user defined value, enter करेंगे, that's it, enter enter and screen को एक्सेप्ट करेंगे। अब ध्यान दीजिए क्या सेटिंग में चेंज होने वाला है। मैं यहाँ से बाहर आ जाता हूँ, हम आ जाते हैं गेटवे ऑफ टैली में और यहाँ पे मैं वाउचर में आ जाता हूँ, एंटर करता हूँ। अब आप देखिए आपने जैसे ही आपका सेल्स का लेजर ओपन किया, ये बाय डिफ़ॉल्ट कुछ लेजर यहाँ पे आपको शो कर रहा है। मैं आपको एक एंट्री पास करके दिखाता हूँ। यहाँ पे हम आ जाएंगे, एक कैश में एंट्री पास करेंगे, सेल्स का लेजर हम ले लेंगे, है ना, सेल्स का लेजर हम ले लेंगे। एक स्टॉक आइटम मैं यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ, स्टॉक आइटम मुझे क्रिएट कर लेना चाहिए था। सो यहाँ पे हम करते हैं अल्ट सी और मैं यहाँ पे एल सी डी मॉनिटर बना लेता हूँ, एल सी डी, है ना, एल सी डी हम बना लेते हैं। अंडर ग्रुप वगैरह कुछ डिफाइन नहीं करेंगे, बस टैक्स यहाँ पे डिफाइन करेंगे। एच एस एन मैं दे देता हूँ one two three four five six और स्पेसिफाइड डिटेल में भी हम यहाँ पे अट्ठारह परसेंट का टैक्स लगा के एंटर कर लेते हैं, ठीक है। एक मिनट, एक चीज़ और रह गई, हमारे पास क्वांटिटी शो नहीं कर रही है, हमें क्वांटिटी क्रिएट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम क्वांटिटी क्रिएट करेंगे जो रहेगी मेरी N O S. N O S का मतलब होता है नंबर्स, तो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे नंबर्स। तो हम यहाँ पे लिखते हैं नंबर्स, एंटर, यहाँ पे करेंगे N O S, enter, that's it.
अब हमारी क्वांटिटी भी यहाँ पे शो होनी शुरू हो जाएगी। पहले टाइम जब मैंने क्वांटिटी क्रिएट नहीं की थी, सीधा अमाउंट वाले ऑप्शन पे आ चुका था। तो यहाँ पे मैं दस पीस लिखूंगा और एक की प्राइस हम रखेंगे सौ रुपया, है ना, सौ रुपया रखते हैं, एंटर करते हैं। जैसे मैंने एंटर किया, देखिए ये टैक्स ऑटो कैलकुलेट यहाँ पे होके आ रहा है और ये लेजर भी मुझे यहाँ पे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ये सब कुछ कैसे हो रहा है? ये ऑटो कैलकुलेशन की मदद से हो रहा है। तो आप भी अपनी कंपनी में जहाँ पे भी आप काम कर रहे हैं या काम करना चाहते हैं, वहाँ पे इन लेजर्स को डिफाइन करके अपने काम के हेडेक को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, चलिए बाय।
इस वीडियो में हमने सीखा टैली की एक ऐसी ट्रिक जिसकी मदद से आप अपने अकाउंटिंग के काम को काफ़ी फास्ट तरीके से कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जाइए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करिए, क्योंकि ये चैनल हमारा नहीं आपका है।